Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में हुई एलटी टेट की जो परीक्षा थी उसके GK Section को, और इसमें हम 121 से लेकर के 150 प्रश्नों को देखेंगे और इसके तुरंत बाद जो भी हमारा दूसरा सेक्शन बचता है दोस्तों उसको हम आपके बीच में लेकर आएंगे। तो आप Hindi Sahitya Warta चैनल के साथ बने रहिए। सबसे पहले हम देख लेते हैं देखिए प्रश्न संख्या 121, सेबी SEBI की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर बी 1992 में, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए यह है विकल्प नंबर सी पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन। प्रश्न संख्या 123 है देखिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? तो इसका जो अनुपात है देखिए यह है विकल्प नंबर बी तीन अनुपात दो। मनुष्य का सामान्य तापमान कितना होता है? तो मनुष्य का जो सामान्य तापमान होता है देखिए ये आपका प्रश्न संख्या 124 का होगा विकल्प नंबर डी सभी। ठीक है, उसके बाद है देखिए प्रश्न संख्या 125, मानव रक्त का पीएच मान कितना है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर ए। 126वां प्रश्न है भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर ए 25। प्रश्न संख्या 127वां है सूरज के प्रकाश से हमें कौन सी विटामिन मिलती है? तो यह है विटामिन डी। ठीक है, डी इसका सही उत्तर होगा। जोजिला दर्रा भारत के किस स्थान पर स्थित है? 128वां प्रश्न है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी जम्मू। नेक्स्ट प्रश्न है हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में किसके बीच हुआ? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर सी अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में। प्रश्न संख्या 130 है रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो ये की थी देखिए विकल्प नंबर डी लुइस पाश्चर ने। अगला प्रश्न है भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था? तो पहला जो मुख्य चुनाव आयुक्त था देखिए यह आपका विकल्प number A Sukumar Sen. Next प्रश्न है भारत के वर्तमान रक्षा मंत्री कौन हैं? 132वें का होगा विकल्प नंबर बी राजनाथ सिंह। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन नाखूनों में पाया जाता है? तो नाखूनों में जो प्रोटीन पाया जाता है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर ए कीरेटिन, ये इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 134 है देखिए पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये है आपका राजस्थान में, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर है। बिल्कुल इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको लगता है कि कुछ एक प्रश्नों के उत्तर मैं गलत बता रहा हूं या मुझसे गलतीवश कुछ अलग हो रहे हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही जानकारी पहुंच सके। प्रश्न संख्या 135 से देखिए सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर ए शुक्र। हिमाचल का प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये है आपका विकल्प नंबर बी देखिए चंबा में। कौन सी पर्वत श्रृंखला किन्नौर और स्पीति को तिब्बत से अलग करती है? एक सौ सैंतीस सैंतीसवें प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प नंबर ए जास्कर श्रृंखला। प्रश्न संख्या 138 से देखिए रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो रोंगटोंग है देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर सी लाहौल स्पीति में।
प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस है, हिमाचल के किस जिले में लिंटन मेमोरियल स्थित है? तो ये आपके सिरमौर में, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 140 है, देखिए गीत गोविंद के लेखक कौन है? तो ये है जयदेव, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, माइंड मास्टर किसकी आत्मकथा है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए यह आपका विकल्प number C Vishwanath Anand. Next प्रश्न है एक सौ बयालीसवां, वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो ये है लॉर्ड कर्जन, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो ये हैं सौरव गांगुली, इनको दादा के नाम से भी जाना जाता है। वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? तो एक सौ चौवालीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी शक्तिकांत दास। प्रश्न संख्या 145 है, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन हैं? तो ये हैं आपके अजीत डोभाल जी। ठीक है, तो यहाँ पर अजीत डोभाल लिखा है, डोभाल भी कई जगह आपको दिख जाएगा इनका नाम। तो 145 का विकल्प नंबर डी सही उत्तर होगा। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है देखिए, मिसाइल परीक्षण के लिए प्रयोग किया जाने वाला डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप किस भारतीय राज्य के तट के समीप है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी ओडिशा। अगला प्रश्न है, वाहनों के संदर्भ में दिल्ली सरकार द्वारा लागू ऑड इवन योजना में ऑड इवन का क्या मतलब है? तो इसका जो सही उत्तर था गाड़ी का जो नंबर है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, मुझे लग रहा है कि इसका ये वाला उत्तर सही होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए एक सौ अड़तालीसवां, उन्नीस सौ बयानवे में दंगों जैसी स्थिति से निपटने के लिए इनमें से किस बल की स्थापना की गई? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प number B rapid action force. ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, इनमें से किस अधिनियम को भारतीय दंड संहिता भी कहा जाता है? तो यह है आपका आईपीसी, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। इनमें से किस राज्य से झारखंड की सीमा नहीं लगती है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प नंबर डी। तो ये थे मैक्सिमम जो प्रश्न पूछे गए थे आपके GK Section से एक सौ तीस, इक्कीस से लेकर के 150 तक। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ गलतियां हो गई हो तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि ये कोई ऑफिशियल आंसर की नहीं है, जो अपने हमारे निजी प्रयास थे उनके आधार पर हमने आपको उत्तर बताने की कोशिश की है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द हाजिर होंगे दूसरे ही पार्ट, दूसरे पार्ट को लेकर। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।